हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बच्चों हम हमारे शरीर की किस तरह से देखभाल करनी चाहिए उसके बारे में पढ़ेंगे। तो बच्चों हम सबका शरीर कितना इम्पोर्टेंट होता है हमारे लिए, तो हमें उसकी बहुत अच्छी तरह से देखभाल करनी चाहिए क्योंकि हेल्थ is wealth. अगर हमारा स्वास्थ्य सही है तो हम सबसे ज़्यादा धनवान हैं। तो हमारे जो संपत्ति है वो हमारे फ्रेंड्स, प्रॉपर्टी यदि एक बार खो खो जाए तो वो हम वापस ले सकते हैं, लेकिन अगर हमारा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, अगर हमारा स्वास्थ्य खराब हो गया तो हम उसको वापस कभी नहीं ले सकते। तो इसलिए कितना भी मुश्किल क्यों ना हो, हमें अपने स्वास्थ्य का अच्छी तरह से ध्यान रखना चाहिए क्योंकि हमारा जो ह्यूमन लाइफ है, जो हमारा जीवन है, वो बहुत ही प्रीशियस है, बहुत ही स्केर्ड है, बहुत ही सुंदर है और बहुत ही कीमती है। तो इसलिए हमें हमारे सबसे पहला हमारा कर्तव्य है हर एक इंडिविजुअल का, हर एक व्यक्ति का कि अपने शरीर की अच्छी तरह देखभाल करें, जिसके लिए हमें कुछ रूल्स को मानना चाहिए। जैसे हमें दिन में दो बार अपने दांतों को ब्रश करके साफ़ करना चाहिए, हर रोज़ साफ़ पानी से साबुन से नहाना चाहिए, अपने नखून काटने चाहिए, उन्हें छोटे रखना चाहिए और साफ़ रखना चाहिए नखूनों को। इसके अलावा अपने बालों को शैम्पू से और कंघे से साफ़ करना चाहिए, बहाना चाहिए हर रोज़, और हमें साफ़ और कुछ सुथरे कपड़े पहनने चाहिए और ज़्यादा टाइट कपड़े नहीं पहनने चाहिए। अपने हाथों को साबुन और पानी से धोना चाहिए जब हम टॉयलेट यूज़ करते हैं उसके बाद। उसके अलावा हमें अपनी आँखों को रब नहीं करना चाहिए, अपने हाथ से रगड़ना नहीं चाहिए या नाक में अपनी उंगली को नहीं डालना चाहिए। खाने से पहले और बाद में हमें अपने हैंड वॉश करने चाहिए। इसके अलावा मिठाई खाने के बाद या कोई फास्ट फूड खाने के बाद हमें ज़्यादा नहीं खानी चाहिए मिठाइयाँ और फास्ट फूड जो होते हैं, जंक फूड जो होता है। इसके अलावा हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए, हर रोज़ एक्सरसाइज करनी चाहिए। एक्सरसाइज से हमारा शरीर स्वस्थ रहता है। सुबह के समय हमें वॉकिंग के लिए जाना चाहिए और खुले में हमें सुरक्षित तरीके से गेम्स को खेलना चाहिए। इसके अलावा हमें आराम किस तरह करना चाहिए बच्चों, एक अच्छे स्वास्थ्य के लिए रेस्ट भी बहुत ज़रूरी होता है। आराम से हमारा शरीर और दिमाग दोनों एकदम फ्रेश हो जाते हैं, तो इसलिए हमें एक्सरसाइज के बाद थोड़ा सा आराम भी करना चाहिए और सोने से हमारा शरीर को अच्छा आराम मिलता है। इसके अलावा कुछ अच्छे खाने की आदतें, हमें एक फ़िक्स समय पर हर रोज़ अपना खाना खाना चाहिए। खाने से पहले और बाद में हमें साबुन से हाथ धोने चाहिए।
खाने को अच्छी तरह से चबाकर खाना चाहिए और हर रोज़ बहुत सारा पानी पीना चाहिए। इसके अलावा हमें हमेशा ढका हुआ खाना चाहिए। बच्चों, जो हमारा स्वस्थ दिमाग होता है, हमारे एक स्वस्थ शरीर के अंदर स्वस्थ दिमाग होता है। अगर हमारा शरीर स्वस्थ है तो हमारा माइंड भी हेल्दी होता है। तो बच्चों, सबसे पहली चीज़ हेल्थ is wealth. अगर आपका स्वास्थ्य सही है तो आप सबसे बड़े धनवान हैं। उसके बाद ये हमारा पहला कर्तव्य है कि हमें अपने शरीर की अच्छी तरह देखभाल करनी चाहिए। दूसरा, हमें एक दिन में अपने दांतों को दो बार ब्रश करना चाहिए और हमेशा साफ़ और सुथरे कपड़े पहनने चाहिए। इसके अलावा हर रोज़ एक्सरसाइज करनी चाहिए। आराम से हमारा स्वास्थ्य अच्छा रहता है और हमें हर रोज़ खूब सारा पानी पीना चाहिए। तो अब हम इसके बच्चों कुछ एक्सरसाइज करते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है हेल्थ is wealth, तो हम यहाँ पर वेल्थ को टिक करेंगे। इसके अलावा we should brush our teeth twice a day, दिन में दो बार अपने दांतों को ब्रश करना चाहिए। We should keep our nails short and clean. We should not eat much sweets, हमें ज़्यादा स्वीट्स नहीं खाना चाहिए। We should go for a walk in the morning. तो इस तरह से हमें इन क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। Wash your hands with soap and water. तो यहाँ पर इस तरह से हम इन फिल इन the blanks को लिख सकते हैं। Exercise keeps our body healthy या फिट। तो कॉम्ब your hairs properly. इस तरह से हम इन क्वेश्चंस के आंसर कर सकते हैं। अब यहाँ पर बच्चों हमें राइट और रॉन्ग स्टेटमेंट लिखना है। We should brush our teeth once in a day, no, तो हम यहाँ पर रॉन्ग लिखेंगे। Sometimes we should go for a walk in the morning, no, हमें डेली जाना चाहिए। We should wash our hand before and after meal, yes. We should eat green vegetables and fruits, yes. We should wear neat and clean clothes, yes. तो इस तरह से हम इन क्वेश्चंस के आंसर लिख सकते हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा कि हमारा हेल्थ हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट है और हमें उसकी देखभाल किस तरह से करनी चाहिए। Thank you.